जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं खालिस्तानी आतंकी पन्नू, सपा नेता शिवपाल यादव, तीन खालिस्तानी और मुख्तार अंसारी के दो करीबी। इन सभी का सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इनकी करतूतें। CM योगी को मिली जानलेवा धमकी, शिवपाल यादव का विवादित बयान, ATS ने धर दबोचे तीन खालिस्तानी, मुख्तार के करीबियों पर तगड़ा एक्शन। पहली खबर में बात CM योगी को मिली जानलेवा धमकी की। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath को खालिस्तानी समर्थक और सिख फॉर जस्टिस के मुखिया आतंकी Gurpatwant Singh Pannun ने जान से मारने की धमकी दी है। आतंकी पन्नू ने ऑडियो message से धमकी भरी रिकॉर्डिंग भेजी है, जिसमें उसने कहा है कि पुलिस ने Ayodhya में खालिस्तान समर्थक दो युवकों को गिरफ्तार किया है, उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है, उनके खिलाफ झूठा मुकदमा बनाया जा रहा है। Ayodhya में बाईस जनवरी को हो रहे Ram Mandir के Pran Pratishtha समारोह में आपको एसएफजे से कोई बचा नहीं पाएगा। जरूरत पड़ने पर राजनीतिक हत्याएं कराएंगे। एसएफजे की तरफ से बाईस जनवरी को इसका जवाब दिया जाएगा। आपको बता दें कि Ayodhya में चौबीस घंटे के अंदर पुलिस और सुरक्षा एजेंसियों ने तीन संदिग्धों को हिरासत में लिया था, गिरफ्तार किया था। तीनों संदिग्धों से ATS लगातार पूछताछ कर रही है। वहीं सुरक्षा एजेंसियों के सूत्रों के मुताबिक CM योगी को भेजे धमकी भरे message में वॉइस रिकॉर्डिंग भेजी गई है। ये रिकॉर्डिंग यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके की लोकेशन से मिली है। फिलहाल इस message से जुड़े सभी पहलुओं की जांच की जा रही है, हर एक एंगल से जांच चल रही है। बता दें कि यूपी ATS ने लखनऊ से Ayodhya आ रहे एक संदिग्ध को हाईवे पर ही दबोच लिया था। पूछताछ के बाद उसके दो अन्य साथी को भी गिरफ्तार किया गया। आरोपी की पहचान राजस्थान के सीकर निवासी धर्मवीर के रूप में हुई है, जिसका कनेक्शन सुक्खा दुनके गैंग से बताया जा रहा है। अगली खबर में बात शिवपाल यादव के विवादित बयान के साथ। एक तरफ Pran Pratishtha समारोह Ram Mandir में उत्सुकता बढ़ा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर राजनेताओं के लिए ये सियासी रोटी सेकने का भी एक मुद्दा बन गया है। इसी बीच उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्य और सपा के वरिष्ठ नेता शिवपाल यादव का कार सेवकों पर एक बयान आया।
विवादों में घिर गए इस बयान के बाद शिवपाल यादव ने कहा कि Ayodhya में कार सेवकों पर जो गोलियां चलाई गई थी उसे संविधान बचाने के लिए किया गया था। कोर्ट के आदेश का पालन हुआ था। उस दौरान संविधान की रक्षा की गई थी। कोर्ट ने उस दौरान कहा था कि जस की तस स्थिति रखी जाए। भाजपा हमेशा झूठ पर राजनीति करती है। कार सेवकों ने जाकर मस्जिद तोड़ी थी। वहीं 2 नवंबर 2090 को Ayodhya में कार सेवकों पर हुई फायरिंग की घटना इसी के साथ फिर से बहस का बड़ा मुद्दा बन गई है। इसके अलावा शिवपाल यादव ने Ayodhya में होने वाली Pran Pratishtha समारोह को लेकर भी सवाल खड़े किए। शिवपाल यादव का कहना है कि ये BJP का पॉलिटिकल इवेंट है। जिस धार्मिक आयोजन में शंकराचार्य और महंतों को रहना था उसमें BJP के नेता दिख रहे हैं। इन सब बयानों के चलते शिवपाल यादव एक बार फिर से विवादों में घिर गए हैं। शिवपाल यादव के इस बयान की BJP ने जमकर निंदा की है। जहां शिवपाल के इस बयान पर जवाब देते हुए BJP ने सपा पर करारा हमला बोला। BJP नेता राकेश त्रिपाठी ने कहा कि सपा बजाय माफी मांगने के कार सेवकों के जख्मों पर नमक रगड़ रही है। सपा महजबी तुष्टिकरण के चलते राम भक्तों का अपमान कर रही है। उन्हें इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। आपको बता दें कि ये कोई पहली बार नहीं है जब सपा का कोई नेता कार सेवकों पर चलाई गोलियों को जायज ठहरा रहा है। इससे पहले BJP से सपा में आए स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी कहा था कि जिस समय Ayodhya में मस्जिद तोड़ी जा रही थी तब बिना न्यायिक या प्रशासनिक आदेश के अराजक तत्वों ने तोड़फोड़ की थी। कार सेवकों पर गोली चलाने के सवाल पर मौर्य ने कहा था कि तत्कालीन सपा सरकार ने अपना कर्तव्य निभाया था, जिसके बाद स्वामी प्रसाद मौर्य एक बार फिर से विवादों में घिरे और अब शिवपाल यादव भी विवादों में घिर गए हैं। अगली खबर में बात यूपी ATS को मिली बड़ी सफलता के साथ Ayodhya में 22 जनवरी को Ram Mandir की Pran Pratishtha होने जा रही है। इसे लेकर तैयारियां जोरों शोरों पर हैं, जिसके चलते सुरक्षा को लेकर भी कड़े इंतजाम किए गए हैं। इसी बीच कनाडा में मारे गए सुक्खा दुनके और अर्श डाला गैंग के तीन संदिग्ध आरोपियों को Ayodhya से पकड़ा गया है। जानकारी के मुताबिक उत्तर प्रदेश ATS ने Ayodhya से सुक्खा दुनके गैंग से जुड़े धर्मवीर और उसके साथियों को हिरासत में लिया है और उनसे पूछताछ शुरू कर दी है। यूपी ATS के साथ साथ इंटेलिजेंस की एक टीम तीनों संदिग्धों से पूछताछ कर रही है। वहीं बताया जा रहा है कि धर्मवीर राजस्थान के सीकर का रहने वाला है। बता दें कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने अर्श डाला को वांटेड घोषित कर रखा है। वहीं भारत सरकार ने उसे आतंकी घोषित किया है। वहीं इस गिरफ्तारी को लेकर Ayodhya के कानून और व्यवस्था के डीजी ने बताया कि राज्य सरकार और पुलिस मुख्यालय के निर्देशों पर चलाए जा रहे चेकिंग अभियान में तीन संदिग्धों को हिरासत में लिया गया है। इन संदिग्धों से पूछताछ चल रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले साल अर्श डाला के राइट हैंड माने जाने वाले सुखदुल सिंह सुक्खा की हत्या हुई थी। वो कनाडा के पौश इलाके की एक कोठी में रहता था।
जिस फ्लैट में सुखदुल रहता था और फ्लैट में सुखदुल को घर में घुसकर गोली मारी गई थी। हमलावरों के निशाने पर अर्श डाला भी था, लेकिन वो उस समय उस कोठी में नहीं था। फिलहाल अर्श डाला कनाडा में ही मौजूद है और पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी के इशारे पर काम कर रहा है। वहीं अब उसके गैंग के तीन संदिग्धों को Ayodhya से पकड़ा गया है। इस घटना के बाद मंदिर परिसर और नगर में सुरक्षा व्यवस्था और भी ज्यादा कड़ी नजर आ रही है। इससे पहले भी ATS ने अलीगढ़ में आईएसआईएस मॉड्यूल से जुड़े मामले में तगड़ा एक्शन लिया था। अधिकारियों को कुछ लोगों के बारे में जानकारी मिली थी जो अवैध गतिविधि में शामिल थे। आरोपी आईएसआईएस से प्रेरित होकर राष्ट्र विरोधी योजनाएं बना रहे थे। अब तक अब्दुल्ला अरसलान, माज बिन तारिक और वजीउद्दीन सहित कुल आठ अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है और एक व्यक्ति ने कोर्ट में सरेंडर किया था। गौरतलब है कि यूपी ATS को जिस फैजान बख्तियार की तलाश थी उस पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित था। ATS ने अपने खुफिया नेटवर्क और निगरानी अभियानों के जरिए फैजान को अलीगढ़ में सफलतापूर्वक गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ के दौरान फैजान ने अपने पहले पकड़े गए साथियों के साथ प्रयागराज के रहने वाले रिजवान अशरफ से आईएसआईएस की शपथ लेने की बात स्वीकारी की। आखिरी खबर में बात Mafia Mukhtar Ansari के करीबियों पर हुए Bulldozer Action की। उत्तर प्रदेश के Mau में जिला प्रशासन के आदेश पर राजस्व टीम ने भारी पुलिस की मौजूदगी में मुख्तार अंसारी के दो सहयोगियों के मकान पर बुलडोजर चलवा दिया। इन दोनों ने सड़क के किनारे अवैध रूप से मकान का निर्माण कराया था। ध्वस्तीकरण की कार्रवाई के दौरान क्षेत्राधिकारी नगर और सिटी मजिस्ट्रेट भी मौजूद रहे। वहीं जानकारी के अनुसार Mau के थाना दक्षिण टोला में मुख्तार अंसारी के करीबी शाहिद लारी ने Mau आजमगढ़ रोड के पास बयालीस फीट में मकान निर्माण कराया, जबकि Mau आजमगढ़ मार्ग तीस मीटर है। इसके बीच पचास फीट छोड़कर निर्माण होना चाहिए था। इसके कारण सिटी मजिस्ट्रेट ने इस निर्माण को अवैध और मंजूरी के विपरीत माना और इसे नौ जनवरी को गिराने का आदेश दिया था। इसी को लेकर भारी पुलिस बल भी मौके पर मौजूद रहा और बुलडोजर चलाया गया। वहीं मुख्तार के दूसरे करीबी मिथिलेश राय ने अपनी पत्नी के नाम थाना सराय लखसी क्षेत्र में मकान मानकों के विपरीत मकान निर्माण कराया था। इसमें बेसमेंट में कमरे की दीवार को ध्वस्त करने का आदेश दिया गया था, उस पर भी बुलडोजर चलवा दिया गया है। शाहिद लारी और मिथिलेश राय ये दोनों मुख्तार अंसारी और उसके परिवार के करीबी रहे हैं। बुलडोजर की कार्रवाई के समय मौके पर मौजूद Mau नगर क्षेत्र के सीओ सिटी अंजनी कुमार पांडे ने बताया कि Mau में थाना दक्षिण टोला क्षेत्र के अंतर्गत शाहिद लारी नाम के व्यक्ति के द्वारा नक्शे के विपरीत अपने धन बल और प्रभाव और नियमों को न मानते हुए और अपने बाहुबल से ये सोचकर कि मैं कुछ भी करूंगा तो कोई मुझे रोकेगा नहीं, ये कृत्य माफिया की तरह है जिसको लेकर निर्माण कर रखा था। चिन्हांकन की प्रक्रिया पूरी कर कार्रवाई की जा रही है। मौके पर पुलिस बल है। वहीं मुख्तार से इनके संबंध को लेकर सीओ सिटी ने कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि ये बिना किसी शह के या मन में माफियागिरी के ये नहीं हो सकता। उनकी ये हट धार्मिक बिना किसी शह के नहीं हो सकती है। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में खालिस्तानी आतंकी पन्नू, सपा नेता Shivpal यादव, तीन खालिस्तानी और Mukhtar Ansari के दो करीबी फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।